नमस्कार स्वागत है आपका आपके अपने चैनल डिजी ग्यान क्लासेस में 12 बच चुके हैं और 12 बजे ये है आपकी जनरल साइंसी क्लास इस वीडियो को मेरे साथ अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि सारे सवाल जो आपको करवाये जाएंगे वो एक्जाम के लिए बहु आपको करवाये जाएंगे हर रोज शाम के 5 बजे भी हमारी एक क्लास होती है एंटी पीसी ग्रूप डी और एससी के लिए जो आपको एक्जाम में सेलेक्शन दिलवाने के लिए बहुत ही महत्वपून रोल प्ले करेगी ये है हमारी जेनरल नॉलेज की क्लास डेली जी के इसकी पीडिएफ भी आपको प्रवाइट करवा दी जाती है यहां तक कि हमारे सारे क्लास इसकी पीडिएफ आपको दी जाती है इसके लिए आपको हमारे टेलिग्राम ग्रूप से या फिर वाट्सप ग्रूप से जुड़ना होगा तो अगर आप नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से हमारे description में आए और वहां से आके link को copy कर सकते हैं, अब हमारी ये class की schedule है, 12 बजे जैसे कि आपको पता है important GS की class होती है, 3 बजे important GK quiz होती है, 3 और 5 बजे GK की class for NTPC group DSSC और रात में 8 बजे general science की quiz की class होती है, आप यहां general science को detail में पढ़ें और रात में 8 बजे हमारे quiz को जरूर से attempt करें, इससे आप अपनी तयारी को भी जा सकते हैं, कि आपका level अभी science का कहां पे है, पहला सवाल जो है आज का वो है, dietase enzyme का स्रोथ क्या है, what is the source of dietase enzyme, आप सभी मेरे साथ comment section में जुर जाएए और तयार हो जाएए, answers को comment करने के लिए, मैं आपके comments भी देख र होना है, और जो भी साथ ही अभी तक नहीं जुरे हैं, वो जल्दी से हमारी session से जुर जाएए, और इसका जो सही उत्तर है, वो है option number second, यानि की salivary glands, dietase enzyme का स्रोथ क्या है, तो salivary glands है, अब 3 pair होते हैं salivary glands के, आप लोग जल्दी से अपनी copy paste निकाल लीजिए, और जल्दी से लिख लीजिए, 3 pairs of salivary glands के नाम को, आप लोग को अगर पता है, तो आप जल्दी से मुझे comment करके बताइए, कि आपको कौन-कौन से नाम पता है, मैं आपको लिखवा रही हूँ, सबसे पहला जो है, वो है parotid gland, याद रखिएगा, exam में पूछा जाता है, parotid gland क्या है, तो ये एक तरह का salivary gland का part है, parotid हो गया, sub-mandibular हो गया, sub-mandibular हो गया, और जो तीसरा है, अगर आपको पता है, तो आप comment करके मुझे answer बताइए, sub-mandibular हो गया, और तीसरा जो है, वो है, sub-lingual, मैं यहाँ लिख रही हूँ, sub-lingual, जो है, वो तीसरा है, salivary gland का part, ये तीनो ही बहुत important है, और exam में भी पूछे जाते है, इसलिए मैंने आपको इसका बता दिया है, और इसका जो सही उत्तर था, वो था, option number second, यानि salivary glands, अब चलते हैं, दूसरे सवाल क्यों, और दूसरा सवाल है, ECG का अविश्कार किसने किया, who invented electrocardiogram, option से William Enthoven, William Shiel, Thompson Perry, या फिर iliaz hove, तो यहां से आपके दो सवाल complete होते हैं, पहला तो ECG का full form क्या है, तो ECG का full form होता है, electrocardiogram, अब options जैसे मैंने आपको बताया, इस option में जो सही option है, वो है option number first, यानि कि William Enthoven, William Enthoven ने ही electrocardiogram का अविश्कार किया था, अब अगर आपको iliaz hove के बारे में पता है, इनके बारे में आप मुझे थोड़ा सा बता दीजे कि ये किस चीज के आविश्कार के लिए famous है, तो comment कीजिए, comment section में मैं आपके comments भी देख रही हूँ, iliaz hove जिस चीज के आविश्कार के लिए famous थे, वो कौन से चीज था, वो था सिलाई machine या फिर sieving machine, sieving machine के invention के लिए ilia सोवे को जाना जाता है, अब चलिए चलते हैं, तीसरे सवाल की ओर, रक्त वाही काउ से रही तरल प्रतार्त का हिस्सा को क्या कहा जाता है, the fluid part of blood devoid of corpuscles is called, options है plasma, serum, lassika या फिर ये सभी, तो आपको बताना है बहुत ही important question है ये, और सारे ही सवाल जो आपको बताये जा रहे हैं, बहुत ही महतुपूर्ण है, इसका comment करके answer बताईए, और इसका जो सही उत्तर है, वो है option number first, यानि की plasma, रक्त वाही काउ से रही तरल पदार्त को क्या कहा जाता है plasma, अब आप ये मुझे बताईए कि हमारे blood में plasma का कितना percentage पाया जाता है, comment मैं आपके देख रही हूँ आप जल्दी जल्दी से comment कीजिए, सारे जो भी हमारे साथ जुरे है, सभी, इसका जो सही उत्तर है, वो है 55%, 55% हमारे blood में plasma का portion रहता है, अब plasma बना किसी चीज से होता है, ये बता दीजिए, तो plasma जिन चीजों से बना होता है, वो कौन से है, water है, फिर आपके salts है, फिर enzymes है, कुछ portion protein का रहता है, और antibody, ये सारे चीज़े मिल के बनाती है, plasma, plasma का निर्मान करती है, और इसका सही उत्तर तो मैंने आपको बता ही दिया है, अब चलते है चौते सवाल की और, और चौता सवाल बताने के पहले, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं क तो शरीर का कौन सा हिसा आपके हिसाब से आराम नहीं करता है, कमेंट जरूर करें, और इसका जो सही उत्तर है, वो है option number 4, यानि की दिल, hurt जो होता है अब हमारे शरीर का organ, वो कभी भी rest नहीं करता है, याद रखिएगा, अब एक और सवाल आपसे पूछा जाए, जो यह उत्तर अगर मैं बता दूँ आपको, तो वो है 310 क्राम, exact value कितना होता है, hurt का 310 क्राम होता है, याद रखिएगा, अब चलते हैं पाचवे सवाल की ओर, एडेनोलोजी निमलिकित में से किसका आध्यन है, तो आपको बताना है, एडेनोलोजी किसके study को हम लोग कहते हैं option से enzyme, blood, bones या फिर glands, तो इसका सही उत्तर क्या होगा, comment कीजिए आप लोग जल्ली से, और जो भी साथी अभी अभी जूरे हैं, वो वीडियो को बाद में भी play करके देख सकते हैं, और इसका सही उत्तर मैं आपको बताती हूँ, इसका सही उत्तर है, option में 4 यानि कि glands, glands के study को हम लोग Edenology कहते हैं, अब चलते हैं छटे सवाल की, और ethanol का ethanoic acid के रूपांतरन होता है, इस process को हम लोग क्या कहते है, oxidation कहते है, reduction कहते है, redox reaction कहते है, या फिर none of these, तो पहले तो oxidation क्या होता है, oxidation आप तब तब कमेंट कीजिए, मैं आपको थोड़ा से इसके बारे में बता द है, oxidation कहते है, याद रखिएगा आप लोग addition of oxygen and removal of hydrogen is called oxidation या फिर oxy current, अब redox reaction जैसा कि आपको option में दिख रहा है, तो जब हम लोग oxidation plus reduction के combined process को conduct करते हैं, तो इसको हम लोग क्या कहते है, redox reaction, लेकिन इसका सही उत्तर, अगर आपने comment किया है, तो बहुत अच्छी बात है, यानि कि oxidation कहते है, conversion of ethanol to ethanoic acid, अब चलते हैं साथ में सवाल की और, पानी में एक हवा का बुलबुला किस प्रकार के lens या दरपन की तरह काम करेगा, option से उत्तर दरपन, उत्तर लेंस, अवतल दरपन या फिर अवतल लेंस, तो air bubble in water act like which type of lens और mirror, तो यह आपको बताना है, और इसका जो सही उत्तर है, वो है option number 4, यानि कि of the lens, यानि कि concave lens, याद रखिएगा, concave lens के तरह काम करता है, पानी में हवा का एक बुलबुला, अब चलते हैं, आटवे सवाल की और, हवा में carbon dioxide की मात्रा जिसे हम बाहर निकालते हैं, the carbon dioxide contained in the air that we exhale is about, कितना percentage हम लोग carbon dioxide को शरी से बाहर निकालते हैं, options है, 4%, 10%, 12% या 20%, आप सभी students जो भी जुरे हैं हमारे साथ, अंत तक जुरे रहिएगा, सारे सवाल बहुत ही जादा important है, और आपके exam के लिए math phone है, इसका जो सही उत्तर है, वो है option number 3, यानि कि 12%, कितना percentage हम लोग carbon dioxide को शरी से बाहर निकालते हैं, तो the pH of the mouth falls below, option से 4, 11.2, 3.7 या फिर 5.5, तो आपको इसका सही उत्तर मुझे बताना है, pH कितना गिरने पे दातों में सरन शुरू हो जाती है, और इसका जो सही उत्तर है, वो है option number 4, यानि कि 5.5, pH जब 5.5 से नीचे गिरता है, तो दातों में सरन शुरू हो जाती है, अब आप आपको ये बताना है कि pH का आविशकार किसने किया था, गमेर सेक्शन में जल्दी से बता दीचे कि pH का आविशकार किसने किया था, और pH का full form क्या होता है, ये भी बहुत बार एक्जाम में पूछा गया है कि pH का full form क्या होता है, तो potential of hydrogen याद रखियेगा, और sorenson जो थे, इ मेरे इस effort को support करते हुए इस वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिए, और दस्वा सवाल है, sonography में प्रयोग तरंगे कौन सी तरंगे है, तब waves used in sonography are which waves, options है infrared, radio waves, UV rays या फिर gamma rays, तो बताइए जल्दी से sonography में कौन सी तरंगों का ब्योग किया जाता है, और इसमें मैं एक औ option डाल देती हूँ, अगर ultrasonic, ultrasonic rays, जो कि इस सवाल का सही उत्तर है, इसमें अगर मैं तो ऐसा correction कर दूँ, तो option number third is the right answer, यानि कि ultrasonic rays को ही हम लोग use करते हैं sonography में, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल, खतम होता है यहाँ, आप चलते 11 सवाल के और, 20 Hz से 20,000 Hz की अवरित्ती वाली ध्वनिया है, the sound having frequency of 20 Hz to 20,000 Hz are, options है, infrasound, ultrasound, inaudible या फिर audible, तो 20 Hz से 20,000 Hz की sounds को हम लोग क्या कहते हैं, जिनको पता है, comment जरूर कीजिए, और उसको हम लोग क्या कहते हैं, तो option number four में वो answer दिया हुआ है, यानि कि audible sounds हम लोग इसे कहते हैं, श्रव्य ध्वनिया, ऐसी ध प्रकाश का वेग क्या होता है, velocity of light in vacuum, mention जरूर याद रखिएगा, vacuum में पूछा जा रहा है, और आपको इसके options दिये गया है, इन 4 options में आपके हिसाब से कौन सा option सही है, comment कीजिए, और मैं आपके comments देख रही हूँ, अब इतक तो कोई सही option नहीं आया है, और इसका जो सही उत्तर है, वो है option number second, यानि की 3 into 10 to the power 8 meter per second is the right answer, यानि की velocity of light in vacuum जो होता है, वो होता है option number second, यानि की 3 into 10 to the power 8 meter per second, चलते हैं तेनर वे सवाल की ओर, रोग athlete food किसके कारण होता है, the disease athlete food is caused by virus, bacteria, fungi या फिर parasite, और हाँ, इन 15 सवालों में इसे आप कितने सवालों को सही कर पाते है ये भी आप जरूर देखिएगा और हर रोज इस class को लेते हुए अपने improvement को भी जरूर जाचिएगा, इसका जो सही उत्तर है वो है option number third, यानि की fungi, athlete food किसके वज़े से होता है, अब आप मुझे comment में जल्दी से दो viral disease के नाम बता दीजिए, virus से फैलने वाले ऐसे दो disease जो आ आपको बताना है, रक्त में, लसीका में, हड्डी में या फिर platelets में, तो बहुत ही important question है, ये भी लेकिन इसमें एक trick छुपा हुआ है, अगर आपको पता है, osteocytes का meaning क्या होता है, तो आप जल्दी से इस answer मुझे दे देंगे, और मैं उमीद करती हूँ, आप सभी का answer सही यानि हड्डी में ही पाए जाते है, osteocytes, हड्डी के study को भी osteology कहते है, ये भी याद रखिएगा, और यहां होता है, हमारा 14 वा सवाल खतम, मैं उमीद करती हूँ, आप जो भी students देख रहे हैं, उन्होंने वीडियो को एक like जरूर दे दिया होगा अभी तक, और आज का अंत जल्दी से आप मुझे atomic number बता दीजे, कमेंट करके, ओसमियम का atomic number, lithium का, borone का oxygen का, तो borone का atomic number तो बहुत एजी है, पता होगा आप लोग को 5, oxygen का कितना है, oxygen का होता है, 8, और और ओसमियम का, कमेंट जल्दी से कीजे, औसमियम का कितना होता है, 76 होता है, atomic number से सवाल आते है, इसलिए मैं आपको हर रोज अपने quiz में हो या यहां हो, मैं आपको एक ना, atomic number से question जरूर करवाती हूँ, और इसका जो सही होता है, वो option number second, यानि की lithium, hydrogen, helium, lithium, lithium का जो atomic number हो जाता है, वो हो जाता है, 3, याद रखिएगा, important question है, और इस class को देखने के बाद, हमारी 3 बजे भी आपकी GK की quiz को class को जरूर लीजेगा, 5 बजे भी हमारी class होती है, जो कि GK के detail question करवा जाते है, और रात 8 बजे general science के quiz को भी हमारे चैनल पे जरूर देखिएगा, चैनल को subscribe नहीं किया है, तो जल्दी से subscribe भी आप लोग कर ले, और bell icon को भी प्रस करें, ताकि हमारी notifications आप तक पहुंचती रहे, और मिलते हैं कल दोपेर ठीक 12 बजे हमारे इसे channel पे, डिजी गान ग्लासे से, thank you so much.